अजय को ना उसकार दोस्तों स्वागत है बार फिर से आपके चैनल काम की बात में दोस्तों आज हम आपको बताने जा रहे हैं किया आपको इस अपने में दिखाई देता साप का बिल या मदमक्की कछता तो जाने क्या होते हैं इसके परिणाम दोस्तों इस दुनिया में साइध ही कोई एथा बेक्ती हो जो सपना नहीं देखता हूँ लगभग हर बेक्ती रोज रात को सोते से समय कुछ ने कुछ सपना आवच्च देखता है इन सपनों को देखने के बाद मन में कई सारे सवाल उखते हैं जैसे मुझे ये पिसे सपना क् कोई मतलब होता है क्या ये सपना मुझे कुछ कहना चाह रहा है सपनों को लेकर अलग-अलग देशों में विभिन मानता हैं भारत की बात करें यहां सपने को भविष में होने वाली घटनाओं तो जोड़ कर देखा जाता है चलिए जानते हैं कि क्या होता है सपने में इन का मतलब यह होता है कि आप भी बहुत अच्छा सपना है यह सपने का अर्थ है कि यह सपने का अर्थ है कि आप लिए आप चैहते हों कि धन आपको कहीं से और कहीं से भी मिल सकता है इसलिए आप ये सपना आने के बाद अपनी आपको चौक को चौकवनना रखिए खुद को पेड़ पर चढ़ते हुए देखना यदि आप सपने में खुद को पेड़ है कि ती उचे अस्तान पर चढ़ते हुए देखते हैं तो यह भी सुभ माना जाता है इसका मतलब यह है कि आपके जिवन में सफलता मिलने वाली है खासकर आप अप को सफलता की उचायों पर ले जाएंगे कमल का फूल या मालक्षमी को देखना अगर आप सपने में कमल का फूल या मालक्षमी को देखते हैं तो इसका मतलब यह है कि आपको अपार धनकी प्राप्ति होने वाली है अगर सपने में आप माता लक्षमी को या कमल का पुष्प करता है अगर आप किसी मंदिर या मस्जिद में जाते हुए दिखते हैं तो इसका यही फल आपको मिलेगा कि अपने में साप का बिल देखना सपने में साप का अगर आप देखते हैं तो यह संकेत माना जाता है इसका मतलब यह है कि आपको जल्द ही कहीं से अचानक धन की प्राप्ति होगी हाला कि सपने सांप का आपके पीछे भागना आपको डर लगना सुब नहीं माना जाता और आकरी जो सपना हूँ है मतलब यह होता है कि आपको पैसे की आवक है मतलब इंकम की शुरूर तो जल्दी बढ़ने वाली है यह सपना आपको आने वाले समय में धन कमाने की और नए अवसर प्रदान करेगा ऐसा संकेत इस सपने से माना जाता है तो आचा करते हैं दोस्तों यह वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो प्लीज च